Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको फटाफट से पालक खिचड़ी की रेसिपी बताने वाली हूँ। तो इसके लिए मैंने क्या क्या तैयारी की है, कुछ लहसुन मैंने चॉप करके ले लिए हैं आठ से दस, दो हरी मिर्च कट करके ले लिया है और लहसुन अदरक का पेस्ट बना लिया है और लगभग सौ डेढ़ सौ ग्राम मैंने मटर ले लिया है, तीन चार बड़े टमाटर लिए हैं चॉप करके, दो मीडियम साइज़ प्याज चॉप करके लिया है और पालक का बंच अच्छे से वॉश कर लिया। कैसे वॉश करती हूँ मैंने पहले भी कई वीडियो में आपको बताया है। और डेढ़ कटोरी मैंने चावल लिया है और दो कटोरी मैंने मूंग की दाल ली है। दाल में आप थोड़ी सी तुअर दाल भी ऐड कर सकते हैं। तो फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने दो बड़े चम्मच तेल डाला है। तेल डालने के बाद मैंने इसमें एक स्टार डाला है, थोड़ी सी दालचीनी डाली है, उसके बाद दो तेज पत्ते डाले हैं, एक बड़ी इलायची डाली है और आठ दस मैंने काली मिर्च डाली है। आप चाहें तो काली मिर्च को हल्का सा क्रश करके भी डाल सकते हैं। तो बस फटाफट से मैंने अदरक लहसुन का जो पेस्ट बना के रखा था गाइस, मैंने पेस्ट नहीं, मैंने नॉर्मली मोटर पेस्टल में क्रश किया और वो डाला। आप चाहें तो पेस्ट भी डाल सकते हैं। बस थोड़ा प्याज डाल दिया। प्याज को हमें अभी हम गोल्डन ब्राउन होने तक कुक कर लेंगे। आज ट्रांसपेरेंट होने तक नहीं पकाना, थोड़ा ज़्यादा कुक करेंगे। और और भी आपको जल्दी पकाना है तो इसमें एक चुटकी नमक डाल दीजिए, आपका प्याज फटाफट पक जाएगा। तो गोल्डन ब्राउन होने तक ही हम प्याज को पका लेंगे। उसके बाद मैंने कटी हरी मिर्च डाल दी। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा कम कर सकते हैं। मैंने दो हरी मिर्च ली है। तो बस इसे मिक्स कर लिया और ये देखिए गोल्डन ब्राउन मेरा प्याज हो गया है। और फटाफट से अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। ये देखिए आपको पास से भी दिखा देती हूँ। आज का वीडियो भी मैंने नाइट में शूट किया है तो थोड़ी लाइट कम है गाइज़। ये देखिए टमाटर ऐड कर दिया गाइज़। इस रेसिपी में टमाटर बहुत अच्छे लगते हैं, टमाटर का सीज़न भी है तो आप दिल खोलकर टमाटर ऐड करिए। और अदरक लहसुन भी आज की रेसिपी में मस्ट होता है। तड़के में भी लहसुन लगता है और अदरक लहसुन का पेस्ट भी डलता है। तो बस अभी मैंने मटर डाल दिए और थोड़ा सा नॉन स्टिकी होने तक मैं इसे कुक करूँगी। और उसके बाद मैंने लाल मिर्च डाल दी। सारे मसाले अभी ऐड कर दूँगी मैं। एक से दो चम्मच धनिया पाउडर डाला है मैंने, एक चम्मच मैंने सब्जी मसाला आज ऐड कर दिया। आप चाहें तो गरम मसाला ऐड करें उसकी जगह पर। और एक छोटा चम्मच मैंने हल्दी डाला है। बस सारे मसाले मेरे ऐड हो गए हैं। आप चाहे तो इसी वक्त थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। बस मसालों को हम तेल अगर आप ज़्यादा डालते हैं तो तेल रिलीज़ होने तक अच्छे से कुक फ्राई कर लीजिए, पका लीजिए मसालों को। ये देखिए एकदम नॉन स्टिक स्टिकी हो गया हमारा मसाला। अच्छे से फ्राई करेंगे।
मसाला बिल्कुल तेल रिलीज़ करने लग जाए तब तक अच्छे से पकाइएगा ताकि टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा हमारी पालक में। अगर टमाटर कच्चा रह जाएगा तो पालक के साथ उसका कॉम्बिनेशन बहुत ही ख़राब लगता है। तो बस फटाफट से मैंने जो दाल चावल भिगा के रखा था, एक घंटे भिगाया था, आप बिना भिगाए भी बना सकते हैं। तो बस फटाफट मिक्स कर लेंगे और टमाटर की प्यूरी ऐड कर देंगे, टमाटर सॉरी पालक की प्यूरी ऐड कर देंगे। पालक मैंने अच्छे से धो के उसकी नॉर्मल प्यूरी बना ली, मैंने कुक नहीं किया है पालक, कच्ची पालक ही पीस ली और उसे ऐड कर दिया कर दिया है। गाइस अगर आपको लिक्विड ज़्यादा अच्छे लगते हैं, मतलब थोड़ी पतली खिचड़ी अच्छी लगती है तो थोड़ा ज़्यादा पानी डालें, और अगर कम तो नॉर्मल जितना पुलाव में हम पानी डालते हैं उतना ही डालें। तो बस देखिए मैंने अच्छे से पानी डाल दिया क्योंकि मुझे थोड़ी पतली अच्छी लगती है पालक की खिचड़ी। ये देखिए लगभग दो कप मैंने पानी ऐड किया है। तो बस अब फटाफट से cooker बंद करके मैं सीटी लगा दूंगी। तीन सीटी तक कुक करूंगी मैं। कभी-कभी किसी-किसी का Rice जल्दी पक जाता है, Moong daal जल्दी गल जाती है, तो आप अपनी दाल और चावल जैसे पकाते हैं उसके अकॉर्डिंग ले ले लीजिए सीटियाँ। मैंने तीन सीटी ली है, ये देखिए। और गाइस सीटी लेने के बाद आप गैस का फ्लेम बंद कर दें। बंद करने के बाद उसका प्रेशर निकाले नहीं, प्रेशर खुद से रिलीज़ होने दे। जब पूरा प्रेशर निकल जाए तभी खोलें उसे, नहीं तो आपकी खिचड़ी कच्ची भी रह सकती है। गाइस palak khichdi में ध्यान रखिए, आप ज़्यादा से ज़्यादा पालक डाल सकते हैं तो उसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मैंने कोई भी कलर ऐड नहीं किया है, नेचुरल पालक का ही कलर आपको दिखेगा। देखिए कितनी प्यारी लग रही है, आगे दिखाती हूँ आपको बिना कलर के, तो कोई भी कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो बस अच्छे से इसे तीन सीटी तक कुक कर लें और जैसे ही कुक हो जाएगी इसका प्रेशर रिलीज होने का वेट करें और उसके बाद cooker को खोल लें। ये देखिए cooker को खोलने पे कुछ इस तरह से दिखाई देगी आपको। अब मैं मिक्स करके दिखाती हूँ। देखिए मैंने कोई कलर नहीं डाला है तो भी कितना डार्क ग्रीन, कितना प्यारा कलर आया है। ये देखिए कुछ। तो बस एक फाइनल तड़का अब हम अपनी खिचड़ी में लगाएंगे। इस तरह से दबा के आप दे-, देख सकते हैं अगर आपको लग रहा है कि पकी है या नहीं पकी है। तो तड़के में अभी क्या-क्या लगाएंगे गाइस, ये तड़का मेन तड़का होता है, इसका स्पेशल टेस्ट होता है। ये सच में खिचड़ी का टेस्ट बहुत ही इन्हांस कर देता है ये तड़का। तो इसमें आप बटर ले सकते हैं या तो फिर क्लैरिफाइड बटर ले सकते हैं, घी ले सकते हैं या तो फिर मक्खन ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे घी लिया है। घी को जलाना नहीं है इसलिए घी थोड़ा हल्का सा ही मेल्ट होना स्टार्ट हुआ और मैंने उसमें गार्लिक ऐड कर दिए। गार्लिक गाइस इसमें जितना ज़्यादा डालेंगे उतना टेस्ट अच्छा आता है टेस्ट उसमें। तो गाइस गार्लिक डाल दिया। गार्लिक जैसे ही थोड़े पक जाएंगे मैं इसमें दो छोटे चम्मच जीरा ऐड करूंगी। गाइस ज़्यादा जलाना नहीं है, ध्यान रखिए, तड़का अगर जल गया तो टेस्ट ख़राब भी कर देगा।
तो बिल्कुल लो फ्लेम में मैं कुक कर रही हूँ। हल्के हल्के गार्लिक जब पक जाएंगे तब हम इसमें जीरा डाल देंगे। तो बस दो छोटे चम्मच मैंने जीरा डाल दिया इसमें। बस यहाँ पे हमने गैस बंद कर दी है। फटाफट से तीन से चार सूखी लाल मिर्च डाल दी है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो और भी ज़्यादा ऐड कर दीजिए मिर्च। तो बस तड़के को मैंने खिचड़ी में ऐड कर दिया और देखिए गर्मा गर्म कितनी मस्त हमारी खिचड़ी तैयार हो गई है। तो गाइज़ इस तरह से बनाइए और बताइए आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी आप इस तरह से बनाते हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को भी लाइक करें और अगर मेरे चैनल में आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। Thank you, keep watching.